Hello friends, welcome to your smart news channel. Your smart news channel में आज आपका यहाँ पे स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है कि Maharashtra board परीक्षा स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहला पेपर लैंग्वेज का, इंग्लिश का पेपर हो चुका है। सभी विद्यार्थियों को यहाँ पे बहुत सारे विद्यार्थियों का देखा जाए सुनने में आ रहा है कि इंग्लिश के पेपर थोड़ा सा ख़राब गया है। जो भी मिडिल क्लास के लोग होते हैं या फिर देखा जाए वर्नाकुलर मीडियम के होते हैं, उनके लिए सबसे ज़्यादा टफ देखा जाए लैंग्वेज पेपर में इंग्लिश का पेपर ही टफ गिरने गिर उनको थोड़ा सा टफ गिरता है। तो अब हम बात करने वाले हैं कि आपको ग्रेसिंग मार्क्स कितना मिलने वाला है जो लैंग्वेज के पेपर है, चाहे वो आपका इंग्लिश हो, हिंदी हो, मराठी हो, ठीक है। और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंस है वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहला आप सभी बच्चों को याद रखना, अभी तक सिर्फ पहला पेपर ही हुआ है, लैंग्वेज के भी और भी पेपर्स आपके बाकी है, चाहे वो हिंदी हो, मराठी हो, इंग्लिश हो। ये तीनों ही लैंग्वेज पेपर में सबसे पहला ख्याल आपको रखना है कि सारा ही क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करके आना है। ये बहुत ही बड़ा टिप्स है बच्चों के लिए। और ऐसा क्यों है, मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया, तो आप मेरा वो वीडियो देख सकते हो। कैसा होता है कि अगर आपने कुछ भी लिख के आए हो, सपोज हर एक क्वेश्चन का थोड़ा नॉलेज तो हर एक बच्चे को कुछ ना कुछ है, चाहे वो ऐसे राइटिंग होते हैं, चाहे वो लेटर राइटिंग होता है, कुछ भी होता है। तो थोड़ा बहुत भी अगर आप अटैम्प्ट करके आ रहे हो तो भी आपको एक नंबर या दो नंबर आपको मिल ही जाता है। तो एक एक दो दो नंबर करके भी आपके मार्क्स थोड़े से ज़्यादा और हो जाता है, ठीक है। अगर हम मान के चले जिसका बहुत ही ज़्यादा वीक है ये इंग्लिश का पेपर, तो उनके लिए देखा जाए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने देखा जाए तो अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अगर आपने अटैम्प्ट किया है, अप्रॉक्सीमेटली देखा जाए कम से कम देखा 20 से 22 पेजेस अगर आपने लिखा है। कैसा होता है कि ऐसे writing, report writing, question, poem, passage, ये सारा सब कुछ मिला के 20 से 22 पेजेस अगर आपके गए हुए हैं तो उस हिसाब से आप अच्छे मार्क्स से पास हो जाओगे, ठीक है। अगर मैं बात करूँ तो जिसका सबसे ज़्यादा ही ख़राब है ये इंग्लिश का लैंग्वेज वाला पेपर, अगर फिर भी देखा जाए तो अगर आपने 15 पेजेस भी अटैम्प्ट किया है, 15 पेजेस अटैम्प्ट करने का मतलब कम से कम आपने पैसेज अटैम्प्ट किया होगा, पोएम अटैम्प्ट किया होगा, एक आध लेटर राइटिंग भी आपने लिखा होगा, इतना सा अगर आप थोड़ा बहुत भी किए हो, थोड़े बहुत भी अगर थोड़े कम मार्क्स आपको मिल रहे हैं तो अगर लैंग्वेज के जो पेपर में कम से कम देखा जाए 5 टू 7 मार्क्स आपको मिलते हैं ग्रेसिंग मार्क्स, ओके। तो आपको जो कम से कम पाँच five to seven marks gracing marks मिल के आपको पासिंग मार्क्स ला के पास तो कर ही दिए जाते हैं। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों से इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि इंग्लिश का पेपर बच्चों का ख़राब गया है। कुछ बहुत सारे बच्चे कुछ ऐसे हैं जिनके लिए फर्स्ट पेपर था इंग्लिश का पेपर, लैंग्वेज जो वर्नाकुलर मीडियम से होते हैं तो इंग्लिश का पेपर लिखने के लिए उनके लिए थोड़ा सा टफ होता है, तो ये उनके थोड़े से ख़राब गए हैं। तो अब आप लोगों को कमेंट्स करना है इस वीडियो में कि आप लोगों ने कितने कितने पेजेस लिखे हैं, आपके हिसाब से आपने कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट किए। जैसे कि पैसेज 2 अटैम्प्ट किया है तो हर एक पैसेज में 6 क्वेश्चंस होते हैं, पोएम में 6 क्वेश्चंस होते हैं, राइमिंग हर चीज़ को लेके, ओके। आपने लेटर राइटिंग वगैरह अटैम्प्ट किया है कि नहीं किया, क्योंकि लेटर राइटिंग अगर आपने थोड़ा बहुत भी कुछ भी लिखा है तो भी आपको 2 नंबर्स तो आराम से मिल जाते हैं।
उसके बाद एक रिपोर्ट राइटिंग जैसा होता है, एक हिंदी का इंग्लिश ट्रांसलेशन करना, इंग्लिश का हिंदी ट्रांसलेशन करना, एक पैराग्राफ वैसा भी आता है, आपने वो भी अटेम्प्ट थोड़ा बहुत भी दो तीन लाइन लिखा तो भी आपको दो मार्क्स मिल के, तो इस तरीके से अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे और इस बार ईजिली ही पेपर असाइन होने वाला है। तो आप लोग अपने कमेंट्स कीजिए कि आपका आपका कितना, आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट किया है, कितना पेजेस लिखा है। तो उसके बाद मैं और भी आपके जो सब्जेक्ट्स है उसके बाद मैं सारा वीडियोस आपको बनाने वाली हूँ। हर सब्जेक्ट्स के अलग अलग टिप्स होते हैं कि आपको इस सब्जेक्ट्स के लिए कितना फोकस देना है, क्योंकि लैंग्वेज पेपर में आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिखना होता है, क्योंकि ये लैंग्वेज के पेपर्स होते हैं, कभी भी full marks out of marks नहीं मिलता है। अगर कोई ऐसे राइटिंग है अगर फाइव मार्क्स का, तो आउट ऑफ फाइव मार्क्स किसी भी बच्चे को नहीं मिलता कि आप कितना भी अच्छा लिखो। तो उसमें से अगर आपने थोड़ा बहुत भी लिखा है तो दो मार्क्स मिल जाएगा, किसी बच्चे ने और अच्छा लिखा उसको तीन मार्क्स मिल जाएगा या चार मिल जाएगा या फोर एंड हाफ मिल जाएगा, बट आउट ऑफ फाइव नहीं मिलता। बट अगर वही आपका दूसरे सब्जेक्ट्स है, इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट और भी दूसरे सब्जेक्ट आपको सोशल साइंस के, उसमें अगर आप आंसर कॉन्सेप्ट डेफिनेशन पूरा लिखते हो तो आपको आउट ऑफ मार्क्स मिलते हैं, पर लैंग्वेज पेपर में आउट ऑफ मार्क्स नहीं मिलता। तो यही डिफरेंसेस है हर एक सब्जेक्ट्स के वेटेज को लेके, मार्क्स को लेके, पेजेस को लेके। तो इंग्लिश जो आपका लैंग्वेज पेपर है उसमें सारा की सारा क्वेश्चन अटैम्प्ट करो, मोस्ट ऑफ द कोशिश करो कि जो आपका पूरा एक बंडल आता है फर्स्ट कॉपी, वो पूरा बंडल कॉपी लिख के आओ। उसमें अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सेवन पेजेस होते हैं, वो पूरा तो आपको फिल करके आना है, सारे पेजेस लिख के आओ। क्योंकि कभी भी अगर आप एक दो मार्क्स से भी फेल होते रहोगे तो आपने अगर ज़्यादा से ज़्यादा पेजेस लिखा है तो भी टीचर्स आपको ग्रेसिंग मार्क्स देके पास कर सकते हैं। अगर वो पेज ब्लैंक है तो ब्लैंक पेज पे कोई भी टीचर्स मार्क्स नहीं दे सकता है, वो इलीगल हो जाते हैं। तो थोड़ा बहुत लिखो अच्छे से, कुछ रिलेटेड ही लिखो, ऐसा नहीं कि बहुत अनरिलेटेड लिख के आओ तो आपको मार्क्स मिलेंगे, ऐसा भी नहीं करना है। जो क्वेश्चंस पूछा है उससे रिलेटेड आपको कितना समझ में आया, आपने कितना पढ़ा है, थोड़ा बहुत लिख के आओ। तो मेरा सजेशन यही है कि लैंग्वेज पेपर में ज़्यादा से ज़्यादा पेजेस लिख के आओ, सारे ही क्वेश्चन अटैम्प्ट करके आप आओ, ठीक है। और फाइव टू सेवन मार्क्स आपको ग्रेसिंग मार्क्स भी मिलते हैं लैंग्वेज पेपर में। बाकी के पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है वो मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताने वाली हूँ। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर और भी आपको कुछ डाउट्स है अपने बोर्ड एग्जाम को लेकर तो आप इस वीडियो नीचे कमेंट्स कीजिए, उस पर मेरा नेक्स्ट वीडियो रहेगा आपके लिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much friends.